हेलो दोस्तों, welcome to YouTube channel bseb update. तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि आप लोग का जो पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस का क्राइटेरिया आया है बिहार बोर्ड का, यानी कि आप लोग को नाइन टू ट्वेल्थ क्लास का जो पचहत्तर परसेंट है वो आप लोग कैसे पूरा करिएगा, ठीक है। तो इसको लेकर बिहार बोर्ड का और एक बड़ी खबर जो आप लोग को बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में कि पचहत्तर परसेंट जो आप लोग का अटेंडेंस है ना, वो आप लोग को एक, एक जो है मेथड है उससे पूरा करना पड़ेगा, यानी कि आप लोग को एक रूल जो और फॉलो करना पड़ेगा, तब आप लोग पचहत्तर प्रतिशत अटेंडेंस पूरा कर पाएंगे। क्योंकि बहुत सारे छात्र बता दें कि आप लोग कोचिंग के सहारे आप लोग बोर्ड एग्जाम देते हैं, स्कूल तो चलता नहीं है, स्कूल में ही पढ़ाई होता है। तो लोग बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि यहाँ पे पचहत्तर परसेंट मतलब कि पूरा के क्या फ़ायदा है स्कूल जाके जब स्कूल में पढ़ाई नहीं होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बोर्ड जो है बिहार बोर्ड कहा है कि जिसका भी सेवेंटी फाइव परसेंट नहीं होगा उसको जो है बोर्ड एग्जाम देने नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो लेकर इसको लेकर आप लोग कैसे पूरा करना है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। इसको लेकर बिहार बोर्ड ने एक रूल निकाला है, ठीक है। वो है रूल है कि शपथ पत्र आप लोग को जमा करना पड़ेगा। तो चलिए पूरा जानकारी आप लोग को देते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ देखिए, तो फ्रेंड्स आप लोग को मैट्रिक और इंटर स्टूडेंट जो जितने भी स्टूडेंट हैं वो पचहत्तर परसेंट कैसे पूराएंगे देखिए। तो पचहत्तर परसेंट उपस्थिति का देना होगा शपथ पत्र। बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोग सुन लीजिए। मैट्रिक इंटर के दो में समय देके कि सरकारी स्कूल में पचहत्तर परसेंट अनिवार्य कर दिया गया है। पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस को लेकर अभिभावक को शपथ पत्र, यानी कि आप लोग का पेरेंट्स जो होगा ना उसको शपथ पत्र देना होगा, ठीक है। शपथ पत्र का फॉर्मेट बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने माध्यमिक व उच्च माध्यमिक इंटर कॉलेजों को भेज दिया, यानी कि आप लोग को स्कूल में एक शपथ पत्र मिलेगा, यानी एक डॉक्यूमेंट रहेगा शपथ पत्र, ठीक है, जिसका नाम है, उसको भर देना है, ठीक है। उसको भर के उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर देखिए उसका फोटो कॉपी जो है उसको क्या करना है, उसको भर देना है, उसका उसका फ़ोटो कॉपी अपने पास रखिएगा और जाकर आप लोग जो है उसको दे दीजिएगा। इससे क्या होगा, उसमें लिखा रहेगा कि आप लोग रेगुलर पचहत्तर परसेंट विद्यालय जा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। इससे आपका पचहत्तर परसेंट का अटेंडेंस भी बन जाएगा, आप लोग को स्कूल जाने का भी टेंशन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा जानकारी दिया गया है, चलिए पढ़ते हैं। तो बोला गया है कि देखिए कि यहाँ पे बोला गया विद्यालय प्रशासन शपथ पत्र, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो बताया गया, सॉरी, यहाँ देखिए शपथ पत्र की प्रति छाया छात्र छात्र छात्रा को दे देंगे, यानी कि शपथ पत्र का फोटोकॉपी सभी छात्र छात्रा को जो है प्रिंसिपल दे देंगे। इसके, इसमें अभिभावक को लिखना होगा कि मेरे बच्चे नियमित विद्यालय जा रहे हैं, ठीक है। पेरेंट्स से लिखवाना पड़ेगा कि आप जो है रेगुलर स्कूल जा रहे हैं, ठीक है। अगर विद्यालय में पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति नहीं रही और बोर्ड एग्जाम से रोका गया तो इसके जिम्मेदार हम होंगे, ठीक है। यानी कि आप लोग को बता दें कि आप लोग को खुद लिखना पड़ेगा उस शपथ पत्र में कि मैं जो है रेगुलर स्कूल आ रहा हूँ और मेरा सेवेंटी फाइव परसेंट है। अगर सेवेंटी फाइव परसेंट से मेरा कम अटेंडेंस होता है तो मुझे एग्ज़ाम देने नहीं दिया जाएगा। तो यही इसमें लिखना पड़ेगा आप लोग को शपथ पत्र जो आप लोग को स्कूल में मिलेगा, ठीक है। उसके लिए देखिए इसके बाद क्या करना है।
उसके बाद देखिए बोला गया है कि इसके साथ साथ लिखना होगा कि बोर्ड के प्रोत्साहन राशि भी रोक दी जाएगी, ठीक है। और अभिभावकों को बताना है कि उनके बच्चे हर दिन विद्यालय जा रहे हैं, ठीक है। तो यही आप लोग को जो है, तो इसमें देखिए क्या क्या करना है कि बोला कि इंटर मैट्रिक में वैसे विद्यार्थी शामिल हो सके जिनका नौवीं, दसवीं, बारहवीं में शुरू शिक्षण शुरू करने की उसी महीने के पहले महीने की तारीख तक पचहत्तर परसेंट उपस्थिति हो, ठीक है। और इसके लिए आप लोग को शपथ पत्र जो बोला है भरने, तो वो आप लोग स्कूल में मिल जाएगा, स्कूल में फॉर्मेट आ चुका होगा तो आप लोग भर दीजिएगा, ठीक है। लेकिन ये कब होगा, जब आप लोग फॉर्म भरिएगा ना एग्ज़ाम का फॉर्म, तभी आप लोग ये सब काम कर सकते हैं जाके। तो बोला गया कि यहाँ देखिए कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने न्यूनतम पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस की अनिवार्यता के संबंध में पत्र जारी किया है। समिति ने कहा है कि इंटर मैट्रिक वार्षिक परीक्षा में वही विद्यार्थी शामिल होंगे जिनका 75 परसेंट अटेंडेंस होगा, ठीक है। तो 75 परसेंट अटेंडेंस आप लोग को पूरा करने के लिए क्या होगा, सिंपल आप लोग को फॉर्मेट लेना है, ठीक है। फॉर्मेट में आप लोग को 75 परसेंट अटेंडेंस बताना है कि मेरा 75 परसेंट अटेंडेंस है, हम जो है रेगुलर स्कूल आ रहे हैं। तो आप लोग को टेंशन नहीं है। ये आप लोग को शपथ पत्र का जो है जो आप लोग का आया है नया रूल, इसको लेकर आप लोग को टेंशन नहीं है। तो आप लोग जो इस प्रकार आप लोग अटेंडेंस अपना पूरा कर सकते हैं। तो एक बार वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों, में शेयर करिएगा। तो चलिए और भी जानकारी पाना है सबसे पहले आना है क्रोम ब्राउजर पे, यहाँ एक बार सर्च कर देना है। सिंपली आप लोग देख सकते हैं स्टडी सिलेबस, ठीक है। यहाँ देखिए स्टडी सिलेबस जो वेबसाइट दिख रहा है, यहाँ से सर्च कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप लोग को देखिए कि ट्वेल्थ क्लास का पूरा का पूरा सब कुछ का तैयारी हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग को टेंशन लेना, तैयारी को लेकर कहीं भी आप लोग को चूक नहीं होगा, आप लोग यहाँ से तैयारी कर सकते हैं पूरा का पूरा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एलेवेंथ वाले का भी है और ट्वेल्थ वाले का भी दिया गया है। साथ ही साथ बिहार बोर्ड का न्यूज़ देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन जिसका छूट गया ये सब, तो यहाँ पे तो जैसे इस पर क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड में कितना ऑब्जेक्टिव पूछेगा ये भी दिया गया है, मॉडल पेपर दिया गया है। उसके बाद देखिए नाइन टू ट्वेल्थ देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं सेवेंटी फाइव परसेंट या फॉर्म फॉर्म अप्लाई के लिए यहाँ दिया गया है, ठीक है। सारी जानकारी आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा और हाँ दोस्तों, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ग्रुप को ज्वाइन कर लिए। Thanks for watching.